सुप्रभात बच्चों, आज के इस वीडियो में हम हिंदी व्याकरण के एक महत्वपूर्ण विषय संज्ञा के बारे में पढ़ेंगे। संज्ञा अर्थात नाउन। संज्ञा का शाब्दिक अर्थ होता है नाम। बच्चों, हमारे आसपास जो कुछ भी है उसका कुछ न कुछ नाम अवश्य होता है। यही नाम संज्ञा कहलाता है। आइए इस चित्र के द्वारा समझें। इस चित्र में आकाश, पानी, नदी, पेड़, झाड़ियाँ, लड़के, लड़कियाँ, बच्चे, नाव, रस्सी, मछली तथा प्रसन्नता, ये सभी कुछ प्रकट हो रहा है। ये सभी कुछ संज्ञा कहलाता है क्योंकि ये इन सभी के लिए नाम प्रयुक्त होते हैं। अतः संज्ञा का शाब्दिक अर्थ होता है नाम। आइए संज्ञा की परिभाषा जानें। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी तथा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे औरत। औरत व्यक्ति है, इसलिए यह संज्ञा है। छाता, यह वस्तु का नाम है, इसलिए संज्ञा कहलाएगा। कक्षा, यह स्थान का नाम है, इसलिए यह संज्ञा कहलाएगा। खरगोश, यह एक प्राणी है। प्रेम, यह मन में उठने वाला भाव है। ये सभी नाम संज्ञा कहलाते हैं। आइए जानें संज्ञा के भेद। संज्ञा के तीन भेद होते हैं: व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा तथा भाववाचक संज्ञा। आइए व्यक्तिवाचक संज्ञा को विस्तार पूर्वक समझें। किसी विशेष प्राणी, वस्तु या स्थान के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे पृथ्वी। पृथ्वी एक ग्रह है, इसे ग्रह के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन जब इस ग्रह का नाम प्रकट हो रहा है पृथ्वी, तब यह कहलाएगा व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा का दूसरा उदाहरण रोहन। यह एक लड़का है, लेकिन यहाँ इस लड़के का नाम प्रकट हो रहा है रोहन, इसलिए यह व्यक्तिवाचक संज्ञा है।
तीसरा उदाहरण, तिरंगा। यह एक ध्वज है, लेकिन इस ध्वज का नाम तिरंगा यहाँ प्रकट किया जा रहा है, इसलिए यह व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाएगा। आइए जानें जातिवाचक संज्ञा। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान अथवा प्राणी की संपूर्ण जाति का बोध कराने वाले शब्दों को जातिवाचक संज्ञा कहते हैं, अर्थात यह जाति का बोध कराता है। उदाहरण, हाथी। हाथी शब्द संसार भर में हाथी नाम की प्रजाति को प्रकट कर रहा है। यह एक पशु है। संसार भर में जितने भी हाथी हैं उन्हें हाथी के नाम से ही जाना जाता है, इसलिए यह जातिवाचक संज्ञा है। शेर। शेर संसार भर में इस प्राणी को शेर के नाम से जाना जाता है, इसलिए यह जातिवाचक संज्ञा कहलाएगा, क्योंकि यह संपूर्ण जाति का बोध करा रहा है। लड़की। लड़की शब्द संसार भर में लड़की जाति का बोध करा रहा है, इसलिए यह जातिवाचक संज्ञा कहलाएगा। व्यक्तिवाचक और जातिवाचक संज्ञा के अंतर को आइए इन उदाहरणों के माध्यम से समझें। पहले चित्र में लड़का, लेकिन जब इस लड़के का नाम बंटी प्रकट हो रहा है तब यह कहलाएगा व्यक्तिवाचक संज्ञा, लेकिन जब लड़का कहा जाएगा तब यह होगा जातिवाचक संज्ञा। दूसरा उदाहरण देखिए, इमारत। इमारत शब्द संपूर्ण जाति का बोध कराता है, इसलिए यह जातिवाचक संज्ञा है। लेकिन जब इसी इमारत का नाम ताजमहल प्रकट किया जा रहा है तब यह कहलाएगा व्यक्तिवाचक संज्ञा। खरगोश। इस प्राणी का नाम खरगोश जातिवाचक संज्ञा है, क्योंकि संसार भर में इसे खरगोश के नाम से ही जाना जाता है। लेकिन जब इस खरगोश का नाम हम चीकू खरगोश के नाम से बुलाएं तब यह व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाएगा। संज्ञा का तीसरा भेद भाववाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण, दोष, भाव, आकार, अवस्था आदि का बोध होता है उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे बुढ़ापा। बुढ़ापा शब्द अवस्था का बोध करा रहा है, इसलिए यह कहलाएगा भाववाचक संज्ञा। दूसरा उदाहरण, रुलाई। रुलाई शब्द इस बच्चे के रोने का भाव प्रकट कर रहा है, इसलिए यह कहलाएगा भाववाचक संज्ञा।
तीसरा उदाहरण, भूख। भूख शब्द भाव प्रकट कर रहा है, इसलिए यह कहलाएगा भाववाचक संज्ञा। आइए जानें भाववाचक संज्ञा की रचना किन किन शब्दों द्वारा की जा सकती है। क्रिया, सर्वनाम, विशेषण, जातिवाचक संज्ञा तथा अव्यय आदि शब्दों में कुछ परिवर्तन करके भाववाचक संज्ञा की रचना होती है। जैसे बच्चा बच्चा शब्द जातिवाचक संज्ञा है। जब इससे हम भाववाचक संज्ञा बनाएँगे तो इसमें कुछ परिवर्तन होकर यह बचपन के नाम से भाववाचक संज्ञा बन जाएगा। अपना अपना शब्द सर्वनाम है। जब इसमें परिवर्तन करेंगे तब यह हो जाएगा अपनापन, यह भाववाचक संज्ञा है। मीठा, यह विशेषण शब्द है। जब इसमें भाववाचक संज्ञा बनाने के लिए परिवर्तन करेंगे तब यह कहलाएगा मिठास। पढ़ना, यह क्रिया शब्द है। जब पढ़ना शब्द में परिवर्तन करके पढ़ाई शब्द बनाएँगे तब यह कहलाएगा भाववाचक संज्ञा। दूर, यह एक अव्यय है और जब इस दूर शब्द में परिवर्तन करके हम दूरी शब्द बनाएँगे तब यह दूरी शब्द भाववाचक संज्ञा कहलाएगा। तो इस प्रकार जातिवाचक संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया तथा अव्यय शब्दों में परिवर्तन करने से भाववाचक संज्ञा बनाई जाती है। हमने सीखा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी तथा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के तीन भेद हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा तथा भाववाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा सर्वनाम, विशेषण, क्रिया तथा अव्यय शब्दों से भाववाचक संज्ञा बनाई जा सकती है।